मुझे नहीं आता प्यार का इज़ार करना मुझे नहीं आता प्यार का इज़ार करना काच तुम आखों की बाशा समझ लेती मैं कुछ कहना चाहता था लेकिन कहने पाया दिल में जो बात थी वो जुबां पे आती थी लेकिन लबजों में तक्दिल होने से पहले ही कही खोसी जाती थी क्या वो प्यार था? आखों से आखे मिल गई, बातों से बाते मिल गई, बातों के लिए मुलाकाते बढ़ गए और वो मुलाकाते धीरे धीरे दोस्ती में तक्दिल हो गई तब तुमने मुझसे एक बात कही थी, लड़की का हाथ हमेशा इस तरह से हाथ में पकड़ते हैं और मैं पगला मनी मन में मुस्कुरा कर गए गया कि मैं तुम्हारा यहाथ जिन्दगी बर पकड़ के रखना चाहते हूँ क्या वो प्यार था? उस दिन से पढ़ाई के लिए कॉलेज जाना फिजूल सा लगता था और जिस दिन तुम नहीं आती थी तो पूरा कॉलेज ही बंजरान सा लगता था तबसे तुम मेरे जिन्दगी का हिस्सा बन गई हम साथ में ही मुस्कुराते थे बस फर्ग इतना उदा था तुम खुशी से मुस्कुराते थी और मैं तुम्हें देख के मुस्कुराता था क्या वो प्यार था? इन आखों को तेरी आदत सी हो गई थी इन ओठों को तुम्हारी इबादत सी हो गई थी एक लाइन में तुम्हारी तारीफ क्या को रूपानी तुम्हें देखे तो प्यासा बंज़े और आख तुम्हें देखे तो उसे खुद से ही जलना क्या वो प्यार था? तुम्हारे फोन पे रीचाज मै करता था और घंटों तक तुम किसी और से बाते करते थी तुम प्यार से किसी और का हाथ पकड़ती थी और यहां गुद्गुदी मेरे हाथों में होती थी तुम किसी और को गले लगाती थी और यहाँ धड़कने मेरी तेज हो जाती थी क्लास में मैम तुमें डाटती थी लेकिन गुस्सा मुझे आता था तुम किसी और के कंदे पर सर्रक कर रोती थी और यहाँ तकलीफ मेरे दिल को होती थी या वो प्यार था? नजाने वो क्या था प्यार था या कुछ और था लेकिन जो तुम से था वो किसी और से नहीं था दोस्तों उसने मुझसे कहा था कि उसे प्यार की दीवारों से नफरत है और कुछ महने बाद वो किसी और के साथ अपने महबत का महल सजा रही थी साला मुझे लगता था कि जिन्दगी का एक उसूल है प्यार के बदले हमेशा प्यार मिलता है लेकिन जब हमारी बारी आई तो साला जिन्दगी ने अपने उसूल ही बदल दिये तो आज से हम भी बदलेंगे हम भी बदलेंगे हमारा अंदाज जिन्दगी राप्ता सबसे होगा लेकिन वास्ता किसी सनी इस तरह ये गजल सुना के मैं मैं फिल में खड़ा था और लोग अपने अपने चाने वाले में खो गए थे क्योंकि एक तरफ आई सही मगर हाँ वो प्यार था तो बिसिकली ये दिल की बात थी जो दिल ने बोई लेकिन दिमाग ने बस एक ही बात बोला कि भाई तो फ्रेंड जून होगे है थैंक्यू थैंक्यू सो मच